Hi friends, doctor Rajeev from Gastronaut clinic. आज हम जानेंगे Liver को टेस्ट करने के लिए, यानी कि Liver की कैपेसिटी, Liver का फंक्शन देखने के लिए किस प्रकार के टेस्ट होते हैं। पहला तो होता है ब्लड टेस्ट, जिसमें Liver Function Test कहते हैं। इसमें कंपोनेंट्स जो है, उसके जो अंदर कंपोनेंट्स है, पार्ट्स है, फर्स्ट है टोटल बिलिरुबिन। जब भी पित्त की मात्रा बढ़ती है कोई भी इन्फेक्शन में या Liver डिजीज में, तो बिलिरुबिन बढ़ सकता है। इससे हमें पता चलता है कि Liver की कंडीशन अंदर कैसी है। उसमें दो पार्ट्स है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। वो टेक्निकल है ज़्यादा, मैं सिंपल इसे कहूँ तो बिलिरुबिन लेवल आपको बताता है कि कितना Liver में बीमारी छुपी है। उसके बाद दूसरा आता है S G O T, S G P T. अब ये बताते हैं कि Liver में आपके कितनी सूजन है। कोई भी बीमारी हो, इन्फेक्शन हो, हेपेटाइटिस बी सी हो, अल्कोहल रिलेटेड हो, नॉन अल्कोहल रिलेटेड या ऑटो इम्यून या कोई भी बीमारी Liver की, तो Liver में कितनी सूजन आई है ये आपको पता चलेगा S G O T, S G P T से। नॉर्मली लेवल 30 और 40 के अंदर रहता है। अगर लेवल थोड़ा सा बढ़े यानी कि 50-60 हो तो हमें पता चलता है कि थोड़ी सूजन है। अगर 100, 150, 200 है पता चलता है नहीं मॉडरेट सूजन है, हजारों में है तो बहुत सिवियर है। तो इस तरह से उसको जज किया जा सकता है। डॉक्टर आपको सलाह दे सकते हैं उसका क्या करना है, बट डायग्नोस करने के लिए ये इंपॉर्टेंट है। अल्कलाइन फॉस्फेटेज और गामा ग्लूटामिल ट्रांसपेप्टिडेज या ट्रांसफरेज ये बताता है कि ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस यानी कि पित्त जब बाहर निकलता है उस पैसेज में कुछ ऑब्स्ट्रक्शन या कुछ मास या कोई स्टोन या कोई भी पैथोलॉजी है जो बीमारी फंसी है जिसकी वजह से पित्त फंस रहा है। Albumin level, globulin level, protein level, ये तीनों आपको बताते हैं कि बेसिकली Liver का प्रोटीन बनाने की क्षमता कितनी है। प्रोथ्रोम्बिन टाइम आपको बताता है कि Liver में क्लॉटिंग फैक्टर्स बनाने की क्षमता कितनी है। जब कट आता है तो क्लॉटिंग होने के लिए एक पर्टिकुलर कोएगुलेशन फैक्टर्स लगते हैं जिसको प्रोथ्रोम्बिन टाइम या आईएनआर से जज किया जा सकता है। प्लेटलेट काउंट से भी इनडायरेक्टली पता चल सकता है कि Liver की बीमारियां हैं कि नहीं, अगर कोई प्लेटलेट की और कोई बीमारी ना हो तो। उसके बाद आता है अल्ट्रासोनोग्राफी, सीटी स्कैन, एमआरआई, जो जरूरत है डॉक्टर वो बताते हैं आपको। उसमें पता चलता है Liver की एनाटॉमी, साइज कितना है, उसमें कुछ पैथोलॉजीज है क्या Liver के अंदर, Liver में सूजन आई है क्या। उसके अलावा फाइब्रोस्कैन Liver का, जिसमें पता चलता है कि फाइब्रोसिस है कि नहीं, उसमें भी कैविएट्स है, आपको डॉक्टर से पूछना है कब करना है, रिजल्ट को कैसे जज करना है। उसके बाद आते हैं Liver बायोप्सी, सिलेक्टेड केसेस में किया जाता है। और Liver सिरोसिस से रिलेटेड कुछ टेस्ट है एंडोस्कोपी में देखते हैं, लेकिन बेसिक ये है कि Liver Function जज करने के लिए इतने टेस्ट करने जरूरी है। अगर डॉक्टर कहते हैं तो वो कराइए और Liver की कंडीशन को जज करके डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट दे सकते हैं। कोई भी डाउट है तो आप संपर्क कर सकते हैं eight three six nine four one four one two zero. हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए। कुछ है सलाह तो हमें बताइए। Thank you.